Outliers book summary. ये किताब मैल्कम ग्लैडवेल ने लिखी है। किताब बेहद ही रोचक है तथा बहुत अच्छी जानकारी से भरी हुई है। इस किताब में लेखक ने बताया कि सफलता के लिए केवल टैलेंट ही ज़रूरी नहीं होता है, बल्कि पांच और चीज़ें फैक्टर भी होने चाहिए। तो वो कौन सी पांच चीज़ें हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि आउटलियर्स किसे कहते हैं। आउटलियर का लिटरल मतलब है बाहर रहने वाला, आउट मतलब बाहर, लेकिन किसके बाहर रहने वाला? तो इसमें लेखक का मतलब भीड़ से बाहर रहने वाला है। वो भीड़ से बाहर कौन होता है? वो जिसमें टैलेंट होता है, मतलब जो इंसान से ज़्यादा प्रभावित प्रतिभा वाला होता है। मान लीजिए आपकी क्लास के सब बच्चों को दौड़ लगाने के लिए कहा जाता है, यदि आप सबसे ज़्यादा तेज़ भागते हैं और फर्स्ट आते हैं तो रेस के लिहाज से आप आउटलियर हुए, मतलब यानी भीड़ एक तरफ है और आप सबसे अलग या बाहर हैं। ऐसे ही जो व्यक्ति स्विमिंग में सबसे आगे होगा वो स्विमिंग की फील्ड का आउटलियर होगा। ऐसे ही डिफरेंट फील्ड में अलग अलग आउटलियर हो सकते हैं। कोई अच्छा राइटर हो सकता है तो कोई अच्छा साइंटिस्ट या कोई अच्छा एंटरप्रेन्योर या सिंगर भी हो सकता है। अच्छा सिंगर भी हो सकता है, अच्छा एंटरप्रेन्योर भी हो सकता है। आउटलियर का सीधा मतलब है वेरी टैलेंटेड पर्सन जो किसी भी फील्ड में मिल सकता है, जैसे आर्ट, साइंस, एंटरप्रेन्योरशिप, स्पोर्ट्स आदि। सफलता के लिए पांच जरूरी बातें। मान लीजिए आप भी किसी फील्ड के आउटलियर मतलब टैलेंटेड हैं, लेकिन क्या बस इसी बात से आप सफल हो जाएंगे? नहीं। जैसे हमारे देश में कितने सारे टैलेंटेड सिंगर्स हैं, लेकिन क्या वे सभी सफल हो पाते हैं? लेखक बताते हैं सफलता तब आती है जब किसी भी आउटलियर को निम्न पांच चीज़ें मिल जाती है। Time in upbringing, ten thousand hours practice, meaningful work, legacy. आइए इन सब के बारे में डिस्कस करते हैं। टाइमिंग, एज। लेखक ने एक बहुत ही रोचक फैक्ट बताया है, सफल होने के लिए हमारी उम्र और सिलेक्शन की टाइमिंग भी जिम्मेदार होती है। उन्होंने विश्व की नंबर वन माने जाने वाली कनाडा हॉकी टीम का एग्जाम्पल दिया है। इसमें बच्चों का चयन दिसंबर में किया जाता है। जो बच्चे दिसंबर में पैदा होते हैं उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है, लेकिन जो जनवरी और फरवरी में पैदा होते हैं उनका सिलेक्शन हो जाता है। जानते हैं ऐसा क्यों है? क्योंकि जो बच्चा जनवरी फरवरी में पैदा होगा वो दिसंबर तक आते आते आठ नौ महीने बड़ा हो जाएगा। उस बच्चे के मुकाबले जो नवंबर या दिसंबर में पैदा हुआ होगा, आठ नौ महीने के अंतर की वजह से जनवरी फरवरी वाले बच्चे दिसंबर वालों से ज़्यादा बड़े और फिजिकली स्ट्रांग होते हैं और ऐसे बच्चों में स्टेमिना और भी ज़्यादा होता है, बेहतर खेलते हैं, इसलिए उनका चयन हो जाता है। नवंबर दिसंबर वाले बच्चे कंपेरेटिवली छोटे होते हैं और उनका चयन नहीं हो पाता है।
इसलिए उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो यहाँ सिलेक्शन की टाइमिंग और बच्चों की उम्र मायने रखती है। कनाडा की टीम के सारे प्लेयर्स का जन्म लगभग जनवरी फरवरी में आता है। वो बाकी सभी प्लेयर्स से उम्र में बड़े होते हैं, इसलिए वो खेल में अच्छा प्रदर्शन कर पाते हैं। तो आपने देखा है कि किस तरह उम्र आपको सफल बना सकती है। इंडिया में भी आपने देखा होगा किस तरह माँ बाप में बच्चों को जल्दी स्कूल भेजने की होड़ लगी हुई है। तीन साल में ही बच्चों को स्कूल भेज दिया जाता है। इस से बच्चों में वो स्ट्रेस रहता है क्योंकि उनमें ज़्यादा कॉर्टिसोल हार्मोन पैदा हो जाता है। ऐसे बच्चे सिर्फ रट्टू तोते बन जाते हैं, लेकिन आगे कुछ खास नहीं करते हैं। वो कोई इन्वेंशन या डिस्कवरी नहीं कर पाते हैं। बहुत से बच्चे इसलिए फेल भी हो जाते हैं क्योंकि उस समय उनका ब्रेन विकसित नहीं हुआ होता है। वो चीज़ों को आसानी से कैसे समझ सकते हैं, इसलिए फेल तो होंगे ही। ये भी एक बड़ा कारण है कि लगभग एक सौ उनचालीस करोड़ लोगों के देश में अभी तक एक अच्छा सा स्मार्टफोन तक नहीं बन पाया है। फ्रांस में सात साल की उम्र से पहले बच्चों को स्कूल में नहीं डाला जा सकता, ऐसा वहाँ कानून है। देख लीजिए इतने छोटे से देश के लोग कितनी बड़ी टेक्नोलॉजी का आविष्कार करते हैं। राफेल विमान की कहानी तो आपको पता ही होगी, जिसे इंडिया ने फ्रांस से ही खरीदा है, जिसकी आबादी इंडिया के मुकाबले कई गुना कम है। अतः बच्चों को तभी स्कूल में डालना चाहिए जब उनका दिमाग सही विकसित हो जाए। अपब्रिंगिंग, परिवेश, सफलता के लिए अगली चीज़ ज़रूरी है आउटलियर या टैलेंटेड आदमी की परवरिश। डॉक्टर का बेटा इसलिए डॉक्टर बन पाता है क्योंकि बचपन से ही उसने हज़ारों दवाइयों के नाम सुन रखे होते हैं। एमबीबीएस की किताबें पहले से ही देख पढ़ रखी होती है। गिटारिस्ट का बेटा भी गिटार बजा सकता है क्योंकि उनके घर में गिटार पड़ा होता है। उसने पिता को बजाते देखा सुना होगा, उससे ट्रिक्स सीख लिए होंगे। ऐसे ही किसान का बेटा बचपन से क्या देखता है अपने माता पिता को खेती बाड़ी करते हुए। हो सकता है किसान के बेटे में गिटारिस्ट बनने का टैलेंट हो, लेकिन उसके घर में अगर गिटार नहीं होगा तो हल से तो गिटार बजाने सीख नहीं पाएगा। फिल्म फिल्म स्टार्स के बच्चे बचपन से ही कैमरे के आगे पीछे घूम रहे होते हैं। क्या बड़े होकर ऐसे बच्चों को कैमरे से डर लगेगा? बिल्कुल भी नहीं। इसलिए कैमरा कोई डराने वाली चीज़ नहीं होगा, वो सरलता से उसे हैंडल कर लेंगे। नए लोगों को हर चीज़ शुरू से सीखनी पड़ेगी, इसलिए परवरिश का भी सफलता में एक बहुत बड़ा रोल होता है। यहाँ लेखक ने बिल गेट्स का एग्जाम्पल दिया है। बिल गेट्स की सफलता के पीछे उनकी परवरिश का बहुत बड़ा हाथ है। उनके पिता वकील थे और माँ भी एक अमीर घर से थी। वे अमेरिका के सेटल शहर में रहते थे। 1968 में उन्होंने बिल गेट्स को एक बहुत ही इलाइट स्कूल जिसका नाम लेकसाइड था में पढ़ने के लिए डाल दिया। लेकसाइड गिने चुने स्कूलों में था जहां कंप्यूटर लैब की सुविधा मौजूद थी। बिल गेट्स ने एट क्लास से ही कोडिंग सीखना शुरू कर दिया था। बिल गेट्स में टैलेंट तो कूट कूट कर भरा हुआ था, लेकिन अगर वो किसी किसान के घर में पैदा हुआ तो, तो क्या माइक्रोसॉफ्ट बना लेते हैं? वहाँ तो उन्हें कंप्यूटर को ऑन करना भी नहीं सिखाया जाता। अतः टैलेंट के अलावा अपब्रिंगिंग भी एक फैक्टर था जिसके कारण बिल गेट्स आगे चलकर इतने अमीर एंटरप्रेन्योर बने।
टेन थाउज़ेंड हॉर्स प्रैक्टिस सफलता के लिए जो तीसरी चीज़ लेखक ने बताई है वो दस हज़ार घंटों की प्रैक्टिस है। ये प्रैक्टिस कोई भी आउटलेट जाने अनजाने करता रहता है। बिल गेट्स का एग्जाम्पल ले तो एट्थ ग्रेड से कॉलेज तक पहुँचते पहुँचते उनकी दस हज़ार घंटों की प्रैक्टिस अपना आप पूरी हो गई थी। हैरी पॉटर लिखने से पहले भी जे के रोलिंग लिखती रहती थी। चालीस साल की उम्र में जब उन्होंने मास्टरपीस हैरी पॉटर लिखा, तब तक उनकी भी दस हज़ार घंटों की प्रैक्टिस हो चुकी थी। जितने भी खिलाड़ी हैं, वे बचपन से स्पोर्ट्स खेलने लग जाते हैं। टीम में सिलेक्शन होने तक वो दस हज़ार घंटे की प्रैक्टिस कर चुके होते हैं। जिन्होंने ऐसा नहीं किया होता, वो सफल नहीं हो पाते हैं। यदि आप में भी कोई टैलेंट है तो नियमित रूप से उसकी प्रैक्टिस करते रहिए। कई सालों की प्रैक्टिस से आपके भी दस हज़ार घंटे हो जाएँगे, आप भी अपनी फील्ड के एक्सपर्ट बन जाएँगे और आप दूसरों से ज़्यादा सफल हो सकते हैं। लेखक ने बीटल्स का एग्जाम्पल दिया है। 1960 में वे सिर्फ एक स्कूल बैंड हुआ करते थे। उन्हें जर्मनी के हैमबर्ग शहर में स्थित ब्रूनो क्लब में बजाने का मौका मिला। उन्हें पूरी रात बजाने के लिए कहा जाता था। इससे उन्हें प्रैक्टिस का खूब मौका मिला, उनका स्टेमिना बढ़ता चला गया, उनका टैलेंट में भी निखार आता चला गया। जब वे पॉपुलर हुए तो पहले ही 1200 परफॉर्मेंस क्लब में दे चुके थे, यानी दस हज़ार घंटे वाली कंडीशन पूरी कर चुके थे, इसलिए वो दूसरे ब्रांड से ज़्यादा, दूसरे बैंड से ज़्यादा सफल हो पाए थे। मीनिंगफुल वर्क आउटलेट तब भी मेहनत और प्रैक्टिस जारी रख सकता है जब उसे लगे कि उसके काम का कोई मतलब है और उससे करके वो कोई लाभ प्राप्त करता हो। जैसे बहुत से राइटर्स जिनके नॉवेल्स रिजेक्ट हो जाते हैं, लिखना छोड़ देते हैं क्योंकि उन्हें नेम फेम मनी कुछ भी नहीं मिल रहा होता है। दूसरी ओर जो खिलाड़ी स्पोर्ट्स में एक दो टूर्नामेंट भी जीत जाते हैं तो वे और भी प्रैक्टिस करने लग जाते हैं, क्योंकि जो ट्रॉफी वो जीत कर लाते हैं वो हमेशा उन्हें आगे की ओर प्रेरणा देती रहती है। इसलिए मेहनत करके और बहुत सी प्रतियोगिताओं में भाग भी लेते रहते हैं, किसी न किसी में तो सफलता मिलेगी। तो हमेशा प्रतियोगिताओं में भाग लेते रहें, मेहनत करते रहें। लीगेसी, अंत में लेखक कहते हैं लीगेसी यानी माहौल, कल्चर, एनवायरनमेंट का भी आउटलेट्स की सफलता पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। जैसे बिल गेट्स को स्कूल में कंप्यूटर कल्चर की मिल गया, बीटल्स को म्यूजिक का कल्चर मिला। जैसे ही हमारे देश में भी कल्चर का इफेक्ट काफ़ी देखा जाता है। जैसे हरियाणा के लोग ओलंपिक में खेलों में मेडल्स लाने के लिए देश भर में जाने जाते हैं। बच्चे बचपन से ही रेसलिंग, बॉक्सिंग, कबड्डी आदि खेलों में लग जाते हैं क्योंकि वहाँ खेल कूद का माहौल है और बच्चे इन्हें अपने आसपास देखते रहते हैं। गुजरात के लोग कुछ बहुत अच्छे व्यापारी होते हैं क्योंकि वहाँ ट्रस्ट और एक दूसरे की हेल्प करने का कल्चर है, जो वो एक दूसरे को आगे बढ़ाने में विश्वास रखते हैं, जो बाकी स्टेट्स में इतना पाया नहीं जाता। जो आगे बढ़ जाता है वो ज़मीन पर रहता है और बाकी लोगों की हेल्प करता रहता है। बाकी स्टेट्स के लोग शो करने में लग जाते हैं, ईगो और अहंकार भी पाल लेते हैं। बंगाल के लोग लिटरेचर में निपुण होते हैं क्योंकि वहाँ साहित्य पढ़ने पढ़ाने का कल्चर है। श्री रविंद्रनाथ टैगोर ने नोबेल प्राइज़ जीत कर वहाँ के लोगों के लिए लीगेसी कायम की है। बंगाली लोग उनसे प्रेरणा लेते रहते हैं। बहुत से जगत प्रसिद्ध राइटर्स बंगाल से ही हैं। ऐसे ही अलग अलग स्टेट्स के और भी उदाहरण हो सकते हैं। आप भी अपने स्टेट का एग्जाम्पल नीचे कमेंट्स आप बता सकते हैं।
किन पाँच चीज़ों की ज़रूरत बताई है वो आपको मैंने बताई है। आइए देखते हैं कि आप भी किस तरह से इन पाँच फैक्टर्स को अपने जीवन में ला सकते हैं और सफल हो सकते हैं। सबसे पहले देखिए कि आप में क्या टैलेंट है, आप किस चीज़ में आउटलियर हैं, क्या आप गेम्स में अच्छे हैं या नहीं, नेटवर्किंग कर लेते हैं या अच्छी एक्टिंग के माहिर हैं। टैलेंट ढूँढने, ढूंढ लेने के बाद आपको पर इस पर ध्यान देना होगा, जो हो सकता है कि आप गरीब परिवार से हो, लेकिन लेखक बताती है आज के टेक्नोलॉजी वाले युग में आप इसका तोड़ ढूंढ सकते हैं। इंटरनेट पर आजकल किस चीज़ की ट्रेनिंग नहीं मिलती, खाना बनाने से लेकर कंप्यूटर कोडिंग तक यूट्यूब पर फ्री में उपलब्ध है। पेरेंट्स नहीं सिखा सकते तो क्या गूगल या यूट्यूब से आप कुछ सीख सकते हैं। अगला काम करना होगा दस हज़ार घंटे की प्रैक्टिस तो आज से ही शुरू कर दीजिए। एथलीट बनना है तो हर दिन दौड़िए, दूसरों से थोड़ा जल्दी उठिए, उनसे थोड़ा दूर तक भागिए। म्यूजिक सीखना है तो हर दिन दूसरों से ज़्यादा रियाज करना पड़ेगा। जब तक लगे रहिए, जब तक दस हज़ार घंटे पूरे न हो जाएं, सफलता आपके कदम ज़रूर चूमेगी। आप प्रैक्टिस तभी जारी रख सकते हैं जब इसका कोई मीनिंग हो, जब कोई प्रोत्साहन मिले। इसके लिए बड़ी बड़ी छोटी बड़ी प्रतियोगिताओं में भाग लीजिए। लेखक है तो अखबार और मैगजीन में लेख भेजिए, एक्टर है तो ऑडिशन दीजिए। अंत में अपने इंटरेस्ट से मिलता जुलता माहौल खोज लीजिए। रेसलर बनना है तो कोई अच्छा सा अखाड़ा ढूंढ लीजिए, वहीं आपके जैसे पहलवान मिलेंगे जिनसे नई नई चीज़ें सीखने को मिलेगी। एक्टर बनना है तो किसी थिएटर ग्रुप से जुड़ जाइए। सिंगर बनना है तो कोई गुरु ढूंढ लीजिए। ये दोस्तों, ये summary कैसे लगी आपको? अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर और कमेंट्स ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर ये बुक पढ़नी है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जहाँ जाकर आप इसको परचेज करके पढ़ सकते हैं।